तो अब आ चुके Exercise 3.4 के क्वेश्चन सिक्स्थ में। फिफ्थ की मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुका हूं, तो वो भी देख लेना, उससे अच्छा और अच्छा आएगा समझ में सिक्स्थ वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो मैं देख क्या रखा है, cos three x plus cos x minus cos two x is equals to zero, ठीक है। अब मैंने कहा मैं कुछ फॉर्मूला लगाता हूं, cos c plus cos d, ऐसा कुछ फॉर्मूला लगाता हूं मैं। तो मैंने कहा यार थ्री एक्स और एक्स को अगर मैं ले लूं, इन दोनों पे फॉर्मूला लगाऊं तो c प्लस डी करने पर ना, मतलब c प्लस डी करूंगा ना तो ये c लूंगा मैं और इसको d लूंगा, तो three x plus x upon में two, c plus d by two होता है, फॉर्मूला याद करो। चलो मैं सबसे पहले एल एच मतलब पूरा का पूरा उतार लेते हैं, कॉस थ्री एक्स प्लस का plus cos x minus cos two x equals to हमें जीरो दे रखा है, तो इक्वल्स टू जीरो का भी मत लेके चलो, ठीक है। तो या तो ले भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि L H S equals to R H S हमें प्रूव करना नहीं है, इसका सिर्फ जनरल सॉल्यूशन निकालना है। तो ले लो, चलो ले लो, इक्वल्स टू जीरो ले लो। हाँ, तो अब मैं इस पे और इस पे अगर फॉर्मूला लगाऊं तो cos c plus cos d का फॉर्मूला, ठीक है, माइनस कॉस टू एक्स चलता रहेगा, लास्ट तक चलेगा जब तक हमारा खत्म नहीं हो जाता। तो cos c plus cos d का अगर मैंने इधर फॉर्मूला लगाया, cos c plus cos d, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, टू पहले आएगा cos c plus d by two, ठीक है, वापस cos c minus d by two. तो अब इस चीज पे cos three x plus cos x की जगह पे मैं ये वाला फॉर्मूला लगा दूंगा। मैंने कहा cos थ्री एक्स और cos x की जगह पे ये वाला लगाना है, तो सबसे पहले तो टू है ही सही, cos का cos है ही सही, c plus d by two मतलब c क्या है थ्री एक्स प्लस d क्या है x, क्योंकि इन दोनों पे फॉर्मूला लगा रहा हूं, पहले वाला c होता है पीछे वाला d होता है। ये हो गया बाय टू इंटू में cos c माइनस डी, तो यही चीज माइनस में हो जाएगी three x minus x by two, simple सी चीज, और साथ में minus cos two x equals to zero, ये चलता रहेगा, ये चलता रहेगा जब तक हमारा ये पूरा सॉल्व नहीं हो जाता। तो अब मैंने कहा यहाँ पे टू कॉस थ्री एक्स और एक एक्स फोर एक्स हो गया बाय टू, टू से टू फोर कट गया, मतलब टू टू से फोर कट गया, इंटू में कॉस थ्री एक्स में से एक एक्स गया तो क्या बचा टू एक्स अपॉन में टू है ही सही, ये टू से टू कट गया, माइनस का कॉस टू एक्स हमारे पास एज इट इज चलता आ रहा है, इक्वल्स टू टू बचा कॉस बचा, ये हो गया टू एक्स, भाई फोर एक्स बाय टू था ना, टू से टू कट गया, क्या बचा टू एक्स, मतलब टू फोर जा, टू टू जा फोर होता है, तो ये कट गया, आया क्या टू एक्स इंटू में कॉस टू से टू कट गया, एक्स बचा, माइनस का cos two x equals to zero. अब मैंने कहा मैं क्या कर सकता हूं, मेरे को कॉमन दिख रहा है कि मैंने कहा कॉस टू एक्स, भाई क्या दे रखा है हमें two cos two x into में कॉस एक्स माइनस का कॉस टू एक्स, तो मेरे को cos two x cos two x common दिख रहा है तो मैं इसको बाहर ले लूंगा। तो जब कॉस टू एक्स मैंने लिया कॉमन, ठीक है, तो यहाँ क्या बचा two into cos two x तो बाहर आ गया, तो टू इंटू वन बचा, कॉस टू एक्स जब कॉमन आ गया तो इसकी जगह पे क्या बचा वन बचा, ये तो हट गया बाहर से, तो क्या बचा टू इंटू वन, मतलब क्या आया टू इंटू में कॉस एक्स है ही सही, माइनस कॉस टू एक्स तो पहले ही कॉमन आ चुका है, तो क्या बचा वन इक्वल्स टू जीरो। अब मैंने कहा मेरे पास ये चीज आ गई कि कॉस टू एक्स ब्रैकेट में two cos x minus one is equals to zero, तो मैं एक बार कॉस टू एक्स को जीरो के इक्वल कर दूंगा, एक बार two cos x minus one को जीरो के इक्वल कर दूंगा। मतलब हम लोग पहले करते थे नाइन्थ या टेंथ क्लास में भी करते थे, पहले हमारे बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं कि अगर ऐसा कुछ चीज हो तो इसको भी इक्वल जीरो कर दो, मतलब cos two x equals to zero कर दो, इस चीज को इक्वल जीरो कर दो और फिर इस चीज को जीरो के इक्वल कर दो, टू कॉस एक्स माइनस का वन इक्वल्स टू जीरो। तो इससे हमारे दो आंसर आएंगे, ठीक है ना। मतलब कॉस टू एक्स को मैंने एक बार जीरो के इक्वल कर दिया, एक बार two cos x minus one को मैंने जीरो के इक्वल कर दिया। इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करो। अब मैंने कहा ये इक्वल्स टू जीरो वाले फॉर्मूले लगेगा, मतलब मैंने बेसिक की वीडियो में बताया था कि जीरोस के तीन फॉर्मूले और नॉन जीरोस के तीन फॉर्मूले। तो जब भी ऐसा कुछ हो ना कि कॉस थीटा, कोई भी थीटा दे रखा हो, cos theta equals to zero, तो थीटा क्या होगा, मैंने बेसिक की वीडियो में बताया था। ये रहा, मैंने बताया था जब कॉस कोई भी थीटा दे रखा हो इक्वल्स टू जीरो हो, ये पूरा मतलब ये कॉस थीटा जीरो के इक्वल हो, तो थीटा हमारा क्या हो जाएगा two n pi plus one, ये ब्रैकेट में रहेगा, इनटू में पाई बाय टू, ठीक है। और एन इधर क्या है, इंटीजर है, और जिसको हम जेड से डिनोट करते हैं। एन की वैल्यू हम कुछ भी डाल सकते हैं, इंटीजर माइनस भी होगा, पॉजिटिव भी होगा, जीरो भी होगा, ठीक है। तो यही थीटा हम उधर ले लेंगे। तो ये दोनों चीजें मुझे प्रूव करनी थी। जब cos theta equals to zero हो, cos theta equals to zero हो, थीटा कुछ भी हो सकता है, थीटा हो या फिर एक्स हो, कुछ भी ले सकते हैं, two x, three x, four x, five x या फिर फोर बाय फाइव, मतलब कुछ भी हो ना, तो अगर वो इक्वल की जीरो हो तो हमारा थीटा क्या हो जाता है, थीटा हो या फिर जो बोलो जो यहाँ पे हो, जो चीज यहाँ पे होगी वही चीज यहाँ पे होगी। अगर ये कॉस थीटा होगा तो थीटा की वैल्यू क्या आएगी, two n plus one into में पाई बाय टू, ठीक है। अगर यहाँ पे x होगा तो x की वैल्यू होगी ये, मतलब जो वहां पे क्वेश्चन में होगा ना वो हमें यहाँ दे रखा होगा। अब जैसे यहाँ क्या है टू एक्स है, तो हम इसको टू एक्स के इक्वल करेंगे, यहाँ थीटा नहीं लिखेंगे, यहाँ क्या लिखेंगे टू एक्स। तो मुझे ये वाला फॉर्मूला लगाना है। आप तो ये चीज याद रखो, two n plus one bracket में इंटू पाई बाय टू। तो अब मुझे ये लगाना है, यहाँ पे थीटा होता तो मैं थीटा लगाता, पर यहाँ पे क्या है टू एक्स, तो मैं इसको टू एक्स लगा के equals to two n plus one into में पाई बाय टू। अब ये कर दिया मैंने। अब ये जो x खाली छोड़ते हैं यहाँ पे, मुझे तो x की वैल्यू चाहिए, यहाँ पे टू एक्स आ रहा है, इस टू को मैं नीचे भेज दूंगा, नीचे कहाँ भेजूंगा, इस टू के पास, ये वाले टू को मैं इस टू के से इंटू कर दूंगा, तो होगा क्या, x is equals to two n plus one into में pi by two into two, मतलब हो गया फोर, और यही हमारी एक x की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब दूसरी x की वैल्यू निकालनी है, तो कॉस x मतलब आगे टू है, two cos x minus one, सबसे पहले मैं वन को उधर भेज देता हूं, यही चीज है ना भाई। यहाँ क्या रहेगा टू कॉस एक्स, ये माइनस का वन इक्वल के उधर जाएगा, मतलब क्या हो गया पॉजिटिव का वन, कॉस एक्स यहीं रहेगा, ये जो टू है इस टू को मैं वन के नीचे भेजता हूँ, भेज दिया मैंने, क्योंकि ऐसे ही होता है भाई, हम लोग करते आ रहे हैं बहुत सालों से। तो अब देखो cos x is equals to, अब यहाँ पे भी मैं कॉस को डाल देता हूँ, कॉस एक्स का cos x is equals to half की जगह पे मैं क्या लिख देता हूँ, कॉस का हाफ, क्योंकि मेरा फॉर्मूला बन गया cos x is equals to cos alpha. और ना मुन्ना रेडियन में लेते हैं, मैंने क्या बताया था, अल्फे को सिंपल ऐसे डिग्री में या फिर one by two, two, three, five, seven ऐसे नहीं लेते, हम लोग क्या करते हैं रेडियन में कन्वर्ट करके अल्फे को रेडियन में लेते हैं। तो यहाँ पे क्या है, कॉस एक्स तो है ही सही, इज इक्वल्स टू कॉस में हाफ कितनी बार आता है, कॉस थर्टी या फिर कॉस सिक्सटी। मैंने कहा भाई साइन में हाफ थर्टी बार आता है, जब कॉस होना तो कॉस सिक्सटी डिग्री होता है हाफ। और यही चीज मैं इधर लिखूं कॉस एक्स, ठीक है, यहीं से मैं चालू कर रहा हूं, cos x is equals to हो कॉस अल्फा के, ठीक है। तो हमारा फॉर्मूला क्या लगता है, यहाँ पे मैं सिर्फ फॉर्मूला बता रहा हूँ, क्वेश्चन यहीं से चलेगा हमारा। तो cos x is equals to cos alpha हो तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है, x is equals to, यहाँ पे जो होगा वो यहाँ पे आएगा, मैंने अभी बताया था। तो यहाँ पे एक्स है इसलिए मैंने यहाँ पे एक्स लिया, यहाँ पे थीटा होता तो थीटा लेते। तो जब कॉस एक्स या फिर cos theta is equals to cos alpha हो तो एक्स क्या होगा हमारा, two n pi plus minus alpha. अभी बताया था क्वेश्चन फाइव में यही चीज करी है हमने, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या कर लेंगे, cos x is equals to cos sixty degree, sixty degree को मैं रेडियन में क्या लिख सकता हूँ, पाई बाय थ्री। भाई रेडियन में आप तो ये लर्न होने चाहिए, सिक्सटी डिग्री को क्या बोलते हैं, पाई बाय थ्री, थर्टी डिग्री को पाई बाय सिक्स बोलते हैं, फोर्टी फाइव डिग्री को पाई बाय फोर बोलते हैं, मतलब लर्न हो जाने चाहिए अभी तक। क्योंकि अगर हम पाई की वैल्यू वन एट्टी डालेंगे ना तो वन एट्टी और नीचे क्या है थ्री, तो ये आएगा सिक्सटी डिग्री, इसलिए मैंने सिक्सटी डिग्री को रेडियन में पाई बाय थ्री लिखा। तो ये हो गया। अब बन रहा है cos x is equals to cos alpha, और जब ऐसी सिचुएशन आए, मतलब इधर से मुझे अल्फा की वैल्यू पता चल गई पाई बाय थ्री, और जब ऐसी सिचुएशन आती है तो हमारा फॉर्मूला लगता है। यहाँ पे क्या है एक्स, मतलब मैं एक्स लेके चलूंगा, two n pi plus minus अल्फे की वैल्यू क्या है पाई बाय थ्री, और यही हमारा आंसर हो चुका है। सिंपल था, कुछ भी नहीं है। ये हमारा एक एक्स आ गया, ये दूसरा एक्स आ गया, और यहीं पे हमारा Exercise 3.4 का क्वेश्चन सिक्स भी कंप्लीट होता है।